हेलो दोस्तों, मैं DP SINGH आपका DP Classes में स्वागत करता हूं। आज हिस्ट्री की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं उत्तर मुगल काल। ये मॉडर्न हिस्ट्री का एक ऐसा टॉपिक है जो आपको अंग्रेज़ों के जो विजय हैं बंगाल का, चाहे वो मैसूर से हो चाहे वो पंजाब से हो, तो अलग-अलग जब भी युद्ध होंगे, ख़ास तौर से बंगाल के विषय में जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये थोड़ा समझने में आसानी होगी और यहाँ से क्वेश्चंस बहुत आते हैं। तो पहले जान लेते हैं कैसे इनसे क्वेश्चंस बनते हैं। पहला इनका जो पूछने का क्रम होता है कि वो इनके बाद किस क्रम से आए हैं शासक, एक क्वेश्चन इस पे बनता है। दूसरा इनके कार्यकाल को लेके बनता है और तीसरा क्वेश्चन बनता है कि जो उत्तर मुगल कालीन शासक थे उनके समय में प्रमुख बातें क्या-क्या हुई थी, कौन-कौन सी घटनाएं हुई थी, उनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन ना केवल इम्पॉर्टेंट है बल्कि आपके एग्जाम में मैक्सिमम टाइम ये गलत करवा देता है और आपका एक क्वेश्चन आपका गलत हो जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो के बाद आप ये कॉन्फिडेंटली कह पाएंगे कि अब आपका ये क्वेश्चन तो नहीं गलत होगा। तो आइए शुरू करते हैं उत्तर मुगल काल। उत्तर मुगल काल क्या है, इसके लिए जानना जरूरी है कि मुगल वंश की शुरुआत कहाँ से होती है। तो अगर आपने मध्यकालीन भारत पढ़ा है, अभी मैं इसको अपने जब मेडिवल हिस्ट्री शुरू करूँगा तो इसको मैं डिटेल में पढ़ाऊँगा, लेकिन आपकी अपनी पूर्व ज्ञान के आधार पर अगर देखें तो आप देखें कि मुगल वंश की स्थापना होती है बाबर द्वारा की जाती है और वो शासन करते हैं 1526 से लेकर के 1530 तक। इनका एक क्रम बनता है। इनको लेकर के क्वेश्चन अभी हम यहाँ पर नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इनका तो लगभग जो मध्यकालीन भारत का जो इतिहास है वो आधा इतिहास मुगलों से ही है। तो इन पर तो बहुत सारे लेक्चर्स आएंगे अभी, जिनको हम अपनी क्लासेस में आगे कंटिन्यू करेंगे। इनका अभी हम यहाँ पर केवल जानेंगे क्रम। तो बाबर के बाद आते हैं हुमायूं। हुमायूं के दौरान ही शेरशाह सूरी का शासनकाल चलता है जब वो पंद्रह पंद्रह सौ चालीस में आ जाता है तो उनको हटा देते हैं क्योंकि वो सूरी वंश के हैं। तो मुगलों में देखें तो बाबर, हुमायूं, हुमायूं के बाद कौन आएंगे? अकबर। तो इनका कार्यक्रम अभी कार्यकाल भी देखते चलते हैं। 1526 से लेके 1530 तक कौन रहेंगे? बाबर। उसके बाद कौन आएंगे? हुमायूं। तो 1530 से 1556 हुमायूं। उसके बाद अकबर। अकबर का शासनकाल 1556 से 1605 तक। देखते जाइए, डेट को लेकर भी बहुत टेंशन मत लीजिए, इनका आप इतना डिटेल पढ़ेंगे कि एकदम से याद हो जाएगा। तो अभी केवल सुनते जाइए, पूरा वीडियो देखिए, लास्ट तक देखिए, क्वेश्चंस आपके बिल्कुल गलत नहीं होंगे। देखते हैं जहांगीर, इसके बाद शासनकाल आता है 1605 से 1627 तक। फिर 1627 से 1657 तक राज करते हैं शाहजहां और उनके बाद आते हैं औरंगजेब, जिनका कार्यकाल होता है 1658 से 1707। ये इतना जो है इसको कहा जाता है मुगल वंश या मुगल काल।
अब औरंगजेब के बाद मुगल वंश का पतन धीरे धीरे प्रारंभ हो जाता है। 1707 के बाद की स्थितियां या जो राजवंश में उनके आते हैं शासक, उन्हीं को कहा जाता है उत्तर मुगल काल। तो इनके समय से 1707 के बाद जो भारत का प्रथम स्वाधीनता संग्राम है अठारह सौ सत्तावन तक, जो मुगलों के अंतिम जो मुगल बादशाह होते हैं बहादुर शाह द्वितीय, जिनको बहादुर शाह जफर भी कहा जाता है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि औरंगजेब के बाद जब बहादुर शाह प्रथम आते हैं, उनसे लेकर के बहादुर शाह द्वितीय जफर तक कौन-कौन से शासक आते हैं, कौन-कौन सी घटनाएं होती हैं और कहाँ से बनते हैं हमारे क्वेश्चन। तो शुरुआत करते हैं औरंगजेब से। औरंगजेब के तीन पुत्र थे, तीनों में उत्तराधिकार के लिए युद्ध होता है। जो उसमें उनके पुत्र थे उनके नाम है मुअज्जम, आजम और कामबख्श। इन तीनों को वसीयत के आधार पर औरंगजेब ने बांटा हुआ था कि तीनों को क्षेत्र मिले, कौन-कौन से क्षेत्र मिले, लेकिन क्षेत्र तब तो तब होगा जब आपस में सहमति होगी। इनमें उत्तराधिकार के लिए युद्ध होता है। मुअज्जम आजम को पराजित करता है 1707 में, किस युद्ध में? जजाऊ के युद्ध में। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुअज्जम और आजम के बीच युद्ध हुआ या फिर जजाऊ का युद्ध किसके किसके बीच हुआ। तो पहली बात तो जजाऊ का युद्ध जब औरंगजेब उत्तर मुगल काल शुरू होता है तब हुआ। किस लिए हुआ? उत्तराधिकार के लिए हुआ। किसके किसके बीच हुआ? तो इनके दो पुत्रों में दो नाम आपको याद रखने हैं। कौन कौन से? एक नाम आपको याद रखना है आजम, दूसरा याद रखना है कामबख्श। आजम के साथ कौन सा युद्ध हुआ? जजाऊ का युद्ध। इनको परास्त कर देते हैं। उसके बाद बचते हैं कामबख्श। कामबख्श को भी ये पराजित करते हैं बीजापुर युद्ध में। कब? 1709 में। तो दो वर्षों तक इनका उत्तराधिकार का युद्ध चलता है। फिर जो मुअज्जम होते हैं वो बहादुर शाह प्रथम के नाम से शासक बनते हैं। तो उत्तर मुगल काल का जो पहला शासक होगा, यानी कि जो औरंगजेब का उत्तराधिकारी हुआ, वो कौन हुआ? बहादुर शाह प्रथम। अब बहादुर शाह प्रथम से ही शुरू करते हैं। इनको कहा जाता था शाहे बेखबर। ये पाँच सालों तक अपना कार्य करते हैं। इनको जो शाहे बेखबर की उपाधि दी गई थी वो खफी खां द्वारा दी गई थी। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बहादुर शाह प्रथम को शाहे बेखबर की उपाधि किसके द्वारा प्रदान की गई है, तो वो खफी खां के द्वारा। देखते जाइए, फिर आपको इनके कालक्रम, इनकी डेट्स, इनको लेकर भी आपको जरूर याद करवाएंगे। ये एक ऐसे शासक थे जो औरंगजेब के बाद एक उदारवादी और सहिष्णु शासक के रूप में सामने आते हैं। औरंगजेब की जो नीतियाँ थीं वो हिंदू विरोधी थीं, बहुत कट्टर वो मुस्लिम शासक था। उसकी जो भी शासन के प्रकार थे वो बहुत कठोर थे, नीतियाँ उसकी बहुत कठोर थीं। जब ये आते हैं जहांदार शाह, माफ़ कीजिएगा बहादुर शाह, तब ये राजपूतों के साथ उदारती, उदारता का व्यवहार करते हैं। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि जो हाँ, जो जो इनके आसपास के समवर्ती शासक हैं उनको ये मिला के रखते हैं, तो इनका शासन एक प्रकार का सहिष्णु शासन माना जाता है। इनके समय की एक प्रमुख बात यह है कि डच प्रतिनिधियों में एक प्रतिनिधिमंडल आया था जिसके नेतृत्व में जो आए थे उनका नाम था जोसुआ केटेलार। तो इनकी दो बातें आप याद रखें, एक तो साहेब एक खबर इनकी उपाधि थी जो कि खफी खां द्वारा दी गई थी। दूसरा, जोसुआ केटेलार जो है वो डच जो पुर्तगाली डच जो आए थे प्रतिनिधिमंडल, वो इनके ही दरबार में आए थे। इसके बाद होता यह है कि बहादुर शाह की मृत्यु के बाद बनते हैं जहांदार शाह। जहांदार शाह दूसरे जो उत्तरवर्ती मुगल काल शासक हैं, वो जहांदार शाह का शासनकाल ये है सात पाँच साल। पाँच साल के बाद देखिए एक साल के लिए आते हैं 1712 से 1713। ये इनका जो चरित्र है वो बहुत ही अनैतिक रूप से था, यानी कि बहुत ही सम्मानित पद इनको नहीं मिलता है। इनका क्या था कि दरअसल जुल्फिकार खां एक इनके प्रमुख सामंत थे, उनकी वजह से उनके समर्थन से ही ये बनते हैं शासक, और बाद में ये लाल कुंवरी नामक वेश्या पर आसक्त हो जाते हैं। इसका मतलब ये है कि उसी का शासन पर पूरा अपना नियंत्रण स्थापित हो जाता है। तो होता क्या है कि इनके जो भतीजे हैं farrukhsiyar, वो सैयद बंधुओं की मदद से इनकी हत्या करके खुद शासक बन जाते हैं। तो आप देखेंगे कि एक अनैतिक चरित्र का होने की वजह से इनकी हत्या होती है। हालांकि इनके शासन के दौरान जुल्फिकार खां बहुत योग्य व्यक्ति था और उनकी वजह से ये सत्ता में आते हैं, और इनकी हत्या कौन करते हैं तो farrukhsiyar, और उनकी इस काम में मदद कौन करते हैं तो सैयद बंधु। अभी सैयद बंधु कौन है? तो सैयद बंधु दरअसल हैं ये अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां, ये दो भाई थे। एक्चुअली इनको शासक निर्माता कहा जाता है मुगल काल में। इन्होंने कई शासकों को बनाया। अभी आप देखेंगे farrukhsiyar को यहाँ पर शासक बनाने में ये मदद करते हैं, उसके आने वाले भी शासकों को ये सत्ता सौंपते हैं, बनाते हैं, तो इनको शासक निर्माता भी कहा जाता है। तो सैयद बंधुओं की मदद से ये बनते हैं जहांदार शाह। इसमें प्रमुख बात क्या है जो आपको याद करनी है, तो इसमें या, आपको याद रखना है कि जुल्फिकार खां की वजह से ये सत्ता में आते हैं और ये इनका जो है farrukhsiyar ने इनकी हत्या करके फिर से इन पर जो वहाँ शासन था वो अपने हाथों में ले लिया। एक बार रिवाइज करते हैं, फिर इस कॉलम में आगे बढ़ते हैं ताकि आपको याद हो जाए। हम देखते हैं यहाँ पर मुगल वंश के शासक प्रथम कौन थे? बाबर। मुगल वंश में अगर देखें तो मुगल वंश का अंतिम तो नहीं कहेंगे, लेकिन उत्तर मुगल काल के पहले जो शासक आते हैं वो कौन से हैं? औरंगजेब। जहाँ पर मुगल शासन अपने चरम पर था, बहुत ही फल फूल रहा था, लेकिन औरंगजेब की जो नीतियाँ थीं, कठोर नीतियाँ, कठोर शासन की वजह से धीरे धीरे मुगल वंश में पतन की ओर बढ़ता है और अयोग्य शासक मिलते जाएंगे। आप देखेंगे कि उनमें योग्यता का अभाव मिलता है। तो ऐसे क्रम में पहले जो आते हैं बहादुर शाह प्रथम, तो उन्होंने क्या किया कि कई लोगों को जागीरें बांटने का काम किया, लोगों को खुश रखने का काम किया, लेकिन धीरे धीरे उनकी स्थिति जो है वो कमज़ोर होती गई। हालांकि इन्होंने काफ़ी क्षेत्र को अपना मजबूत कर रखा था। इनके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट थी हमने देखा, जोशुआ कैटेलार एक डच प्रतिनिधि आते हैं इनके यहाँ। फिर जज जहांदार शाह आते हैं, <clears throat> उनका जुल्फ़िकार खां इनको शासक बनाता है और बाद में इनकी हत्या हो जाती है farrukhsiyar द्वारा। आइए देखते हैं कि बहादुर शाह, जहांदार शाह, इसके बाद कौन आएंगे, तो farrukhsiyar. याद हो गया। औरंगजेब के बाद कौन आते हैं, बहादुर शाह प्रथम, यहाँ प्रथम रहेगा, जो बाद में आएंगे चारों वो द्वितीय होंगे। तो बहादुर शाह प्रथम, फिर जहांदार शाह। जहांदार शाह ये कितने साल रहते हैं, तो ये पाँच साल रहते हैं। आपको पता है कि औरंगजेब का शासन कब खत्म हुआ है, सत्रह सौ सात में इनकी मृत्यु होती है। तो सत्रह सौ सात में पाँच जोड़ेंगे तो ये पाँच वर्ष सात सौ बारह तक ही रहेंगे, एक साल के लिए आते हैं। अब उसके बाद देखिए आप, तो farrukhsiyar का जो शासनकाल है वो सत्रह सौ तेरह से सत्रह सौ उन्नीस है। अभी ये भी याद हो जाएगा इनके सत्रह सौ तेरह से farrukhsiyar. अब farrukhsiyar में प्रमुख बात क्या है, farrukhsiyar में दरअसल ये सैयद बंधुओं की वजह से ही तो बने थे, यहाँ पर आपने देखा। तो क्या सैयद बंधुओं को ये अच्छा पद नहीं देंगे? तो इन्होंने अब्दुल्ला खां को बनाया वजीर और हुसैन अली खां को बनाया मीर बख्शी। तो दोनों बहुत ही अच्छे पद थे, दोनों को पद दिया, दोनों को आपस में मिला लिया। और होता क्या है कि ये देखते हैं कि जुल्फ़िकार खां क्योंकि जहांदार शाह का समर्थक था, इसलिए धोखे से वो जुल्फ़िकार खां की हत्या करने का आदेश दे देते हैं। तो जुल्फ़िकार खां जो इनको बनाते हैं जहांदार शाह को शासक, वो इनको यहाँ पर इनकी हत्या करवा देते हैं। तो जुल्फ़िकार खां की हत्या किसके समय में होती है, farrukhsiyar के आदेश से। आइए देखते हैं कि इन्होंने भी उदारवादी नीतियों को अपनाया, जागीरें बांटने का काम किया, इवन जयसिंह को सवाई की उपाधि दी। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि राजा जयसिंह को सवाई की उपाधि किसने दी, तो farrukhsiyar ने दी, farrukhsiyar ने दी। अब इनके यहाँ जो प्रमुख इनकी बातें क्या हैं, तो बंदा बहादुर, बंदा बहादुर कौन है, तो ये सिखों के, अब जब सिखों का इतिहास पढ़ेंगे तो अंत में एक आते हैं जो प्रथम राजनीतिक पद एक तरीके से माना जाता है, जिन्होंने प्रथम सिख राज्य स्थापित करने की कोशिश की, वो थे बंदा बहादुर। वैसे तो सिखों का प्रशासन आप देखेंगे बहुत शुरुआत से है, लेकिन जो प्रथम सिख राज्य स्थापित करने की कोशिश करते हैं बंदा बहादुर, तो ये बात मुगलों को नहीं पचती है और उस समय farrukhsiyar का शासन चलता रहता है। वहाँ पर इनकी, इनको बंदी बनाया जाता है और इनको बाद में ला करके बंदी बना के फांसी दे दी जाती है। तो सत्रह सौ सोलह में बंदा बहादुर को फांसी किस मुगल शासक के काल में दी गई, तो farrukhsiyar. आप देखेंगे farrukhsiyar से बहुत क्वेश्चन आते हैं। पहला, जयसिंह को सवाई की उपाधि, बंदा बहादुर को फांसी सत्रह सौ सोलह में। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, जिन्होंने मेरा पहले का लेक्चर देखा हो तो आपने देखा होगा सत्रह सौ सत्रह में शाही फरमान ये देते हैं अंग्रेजों को। जब ये आते हैं, ये बीमार होते हैं, इनका स्वास्थ्य ठीक कर देते हैं अंग्रेज, तो होता क्या है, जॉन सरमन के नेतृत्व में जब प्रतिनिधिमंडल आता है तो हैमिल्टन जो उसमें डॉक्टर होता है उनको ठीक कर देता है। उससे ये खुश होकर के एक शाही फरमान जारी करते हैं सत्रह सौ सत्रह में और वो उसमें होता क्या है कि तीन हज़ार रुपये वार्षिक कर के पर बंगाल को दे देते हैं, दस हज़ार रुपये वार्षिक कर पर सूरत को दे देते हैं, और जो बम्बई में मुद्राएं छपती उनको पूरे भारत में अपने शासन में चलाने की अनुमति दे देते हैं। तो ये एक तरीके से ब्रिटिश शासन के लिए मैग्ना कार्टा साबित होता है। तो ये देते हैं कौन? farrukhsiyar. तो आप देखेंगे भारतीय इतिहास में ऐसे भी शासक हुए हैं जिन्होंने अपनी मुद्रा को त्याग कर विदेशियों की मुद्रा को अपने यहाँ प्रचलन में लाने का आदेश दे दिया। तो ये शाही फरमान कब देते हैं? 1717 में। ये आपने मेरे पहले लेक्चर में देखा हुआ है। तो आप देखिए कितनी इंपॉर्टेंट बातें आपको याद आती हैं कि farrukhsiyar के शासनकाल से कौन-कौन सी। अब देखिए 1717 की डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, ये बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो 1717 में है तो इनके कार्यकाल के दौरान ये होना चाहिए। तो 1713 से आए हैं तो 1719 तक farrukhsiyar 1719 तक ये शासन करते हैं। इसके बाद दो प्रमुख ऐसे शासक आते हैं farrukhsiyar के बाद, उनमें कौन-कौन से आते हैं? एक रफ़ीउद दर्जात, एक रफ़ीउद दौला। होता क्या है कि ये सैयद बंधु जो है इनको, इन्हीं को उठ-, हटा करके सत्ता देते हैं रफ़ीउद दर्जात को। तो सैयद बंधु क्योंकि यहाँ से हटा के farrukhsiyar को देते हैं, फिर इनसे इनकी नाराज़गी हो जाती है, तो इनको हटा के सत्ता पर बैठाते हैं रफ़ीउद दर्जात को। रफ़ीउद दर्जात दरअसल हुआ ये कि इनकी जो ये बहुत कम समय तक, सबसे कम समय, समय तक इन्होंने शासन किया। आप देखेंगे कि 1719 के स्टार्टिंग 2-3 महीनों में इनकी मृत्यु हो जाती है, तो बीमारी की वजह से इनकी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद रफ़ीउद्दौला जो हैं, इनमें भी देखें तो रफ़ीउद्दौला भी, इनकी भी बीमारी की वजह से मृत्यु हो जाती है। तो आप देखेंगे कि दो प्रमुख ऐसे हैं जिनमें रफ़ी लगा हुआ है, रफ़ीउद्दर्जात, रफ, रफ़ीउद्दर्जात, रफ़ीउद्दौला, ये क्रम में भी आते हैं। इनके समय में बहुत ज़्यादा तो नहीं बातें हैं, लेकिन एक ये है कि एक निकुसियर का विद्रोह इनके कार्य में होता है, जो कि आगरे के किले में पहली बार एक साम्राज्य की घोषणा कर दी जाती है। तो मुगल काल में एक ऐसा भी समय आता है जब इनके कार्यकाल के दौरान एक किले में अलग से एक सम्राट की घोषणा कर दी जाती है। तो कभी क्वेश्चन अगर ये पूछा जाए तो आप ये देख लें, अदरवाइज आप क्रम में याद रखें कि farrukhsiyar के बाद और मोहम्मद शाह के बीच में, क्योंकि आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पढ़ना है कौन सा, farrukhsiyar, farrukhsiyar के बाद मोहम्मद शाह। तो ये आपको दो इंपॉर्टेंट ज़्यादा याद रखने हैं। इनके बीच में कौन आएगा, रफ़ीउद्दर्जात, रफ़ीउद्दौला, याद रहेंगे। 1719 में दो शासक आए, थोड़े थोड़े समय के लिए आए। पहले कौन आया, दर्जात, फिर कौन आया, दौला। तो दर्जात, दौला, या आ की मात्रा या औ की मात्रा, भूलेगा नहीं, क्योंकि जब क्रम लगाने को आएगा तो farrukhsiyar, रफ़ीउद्दर्जात, रफ़ीउद्दौला, मोहम्मद शाह, ठीक है। तो ये होता क्या है कि रफ़ीउद्दौला जो है शाहजहां द्वितीय की उपाधि धारण करते हैं। तो कभी अगर क्वेश्चन आए तो आप इसको माइंड में रखें, हालांकि इनको क्रम के लिए ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं तो इसलिए बहुत टेंशन ना लें। तो farrukhsiyar के बाद दो बीच में शासक आए, कौन कौन से, रफ़ीउद्दर्जात और रफ़ीउद्दौला। रिवाइज कर लेते हैं। पहला कौन सा था, बहादुर शाह प्रथम, फिर जहांदार शाह, फिर farrukhsiyar, farrukhsiyar के बाद रफ़ीउद्दर्जात, फिर रफ़ीउद्दौला, अब आएगा उसके बाद मोहम्मद शाह। 1719 में क्योंकि दो हैं, याद हो गया। पहले 5 साल कौन रहा, तो जहां बहादुर शाह, फिर एक साल कौन रहा, जहांदार शाह। तो सात में पाँच जोड़ेंगे तो बारह, बारह में एक जोड़ेंगे तो तेरह, तेरह से आप देखेंगे तो सत्रह सौ सत्रह में शाही फरमान जारी करते हैं, मतलब उन्नीस तक ये रहते हैं। तो उन्नीस में ही दो शासक आते हैं। अब उन्नीस से आगे का कार्यकाल चलेगा। मोहम्मद शाह रंगीला, इनका नाम ही है मोहम्मद शाह रंगीला। रंगीला की उपाधि दी गई थी, रंगीला बादशाह कहे जाते थे। तो आप इनके नाम से ही समझ सकते हैं कि इनके कार्य कैसे रहे होंगे। तो मोहम्मद शाह एक ऐसे मुगल सम्राट हैं जिनके समय में मुगल जो प्रांत थे धीरे धीरे स्वतंत्र होने लगते हैं। आप देखेंगे तो इनके बीच में होता क्या है कि हैदराबाद, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ये सभी प्रांत अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देते हैं। होता क्या है, क्यों कि ये जो सैयद बंधु होते हैं ये farrukhsiyar को हटा के बनाते हैं रफ़ीउद्दरजात को, रफ़ीउद्दरजात को हटा के बनाते हैं रफ़ीउद्दर, क्योंकि इनकी मृत्यु हो जाती है। तो इसके बाद बनाते हैं वो मोहम्मद शाह को। अब मोहम्मद शाह यहाँ पे चालाकी दिखाते हैं कि सैयद बंधु बहुत ही शक्तिशाली हैं, ये जैसे इन्होंने farrukhsiyar को हटाया, जैसे बाकी दोनों शासकों को बनाया, कल को अगर मैंने अगेंस्ट में काम किया तो ये मुझे भी हटा देंगे। तो ये क्या किया इन्होंने, सैयद बंधुओं की हत्या करवा दी। तो जो शासक निर्माता अपने आप को इतिहास में माने जाते हैं, उनकी हत्या किसने करवाई, मोहम्मद शाह ने। तो आप देखें सैयद बंधुओं का दौर जो शुरू होता है farrukhsiyar से, तो वो तीन शासक चार शासक बनाते हैं और मोहम्मद शाह उनका पतन कर देते हैं, यानी कि समाप्त कर देते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि सैयद बंधुओं का अंत किस मुगल शासक ने करवाया, तो मोहम्मद शाह रंगीला ने। अब इनका कार्यकाल कितना है, इनका कार्यकाल लंबा चलेगा, आप इनका कार्यकाल याद कर लीजिए। सो सत्रह सौ उन्नीस से सत्रह सौ अड़तालीस। अभी याद कैसे होगा मैं आपको बता दूंगा वो। <clears throat> सत्रह सौ उन्नीस में दो कार्यकाल है, इसलिए सत्रह सौ उन्नीस आपको याद रहेगा, और सत्रह सौ अड़तालीस तक इनका शासन रहेगा। ठीक है, अब सत्रह सौ अड़तालीस क्यों रहेगा थोड़ा सा बता ही देते हैं। अहमद शाह अब्दाली का जो पहला आक्रमण हुआ था आप देखेंगे तो सत्रह सौ अड़तालीस में ही हुआ था। तो ये डेट आपको याद रखनी होगी कि अहमद शाह अब्दाली ने प्रथम आक्रमण कब किया था, तो सत्रह सौ अड़तालीस में। तो इनका शासनकाल भी कब तक रहा, मोहम्मद शाह। लेकिन ध्यान रहे कि जो अहमद शाह अब्दाली आक्रमण करते हैं वो अब्दा अहमद शाह के समय में करते हैं। तो आपको डेट याद रखाने के लिए मैंने वहाँ पे याद दिला दिया, लेकिन इनके कार्यकाल में उनको आप मत जोड़ दीजिएगा। ठीक है, अभी बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए, यहाँ से आगे चलते हैं। मोहम्मद शाह के समय में प्रांत स्वतंत्र होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है मोहम्मद शाह का दौर, देखिए दो विदेशी आक्रमणकारी भारत पर आक्रमण करते हैं। फारस का जो शासक था एक वहाँ पर लुटेरा जिसको कहें, तो नादिर शाह अपने लुटेरी फौज को एकत्रित करता हुआ आता है और वो भारत पर आक्रमण करता है। तो नादिर शाह सत्रह सौ उनतालीस में भारत पर आक्रमण करते हैं। इनकी सेना का मोहम्मद शाह से इनकी यानी कि मुगल शासक मोहम्मद शाह से इनका युद्ध होता है, जिसे कहा जाता है करनाल का युद्ध। तो इनके समय की सबसे प्रमुख बात है कि नादिर शाह का आक्रमण हुआ, ये चौबीस फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को युद्ध हुआ। इसमें नादिर शाह विजयी हुआ और विजयी ही नहीं, आप जानते हैं कि नादिर शाह आया, दिल्ली में सत्तावन दिनों तक रुका और उसने पूरे दिल्ली में कत्लेआम कराया और जब वो गया तो दिल्ली की अपार जो संपत्ति थी उसे लूट के ले गया। इसके साथ ही ले गया कोहिनूर हीरा और जो इस पर मुगल शासक बैठते थे तख्ते हाउस। तो आप देखेंगे कि तख्ते हाउस पर बैठने वाला अंतिम शासक कौन है, तो मोहम्मद शाह, क्योंकि इसके बाद तो वो लेके चला गया। और देखेंगे तो कोहिनूर हीरा भारत में कब जाता है भारत से, तो ले जाता है नादिर शाह। किससे ले जाता है, तो मोहम्मद शाह से। तो आप यहाँ पर इनके समय की सबसे कई जो प्रमुख बातें हैं वो किससे जुड़ी हैं, नादिर शाह से। तो आप देखें कि मोहम्मद शाह का जो पीरियड है वो 1719 से लेकर 1748 तक, सत्रह सौ उनतालीस में वो करनाल का युद्ध होता है। तो होता क्या है कि वो मोहम्मद शाह से लगभग एक करोड़ रुपए की राशि मांगते हैं हर्जाने के रूप में, वो नहीं दे पाता है। वो बाद में आत्महत्या, विष पीकर आत्महत्या कर लेते हैं ये। तो इनके पुत्र को फिर से वो यहाँ का सम्राट स्वीकार कर लेता है और वो धन लूट करके चला जाता है, क्योंकि उसको धन लूटने ही आया था, तो यहाँ पर उसे साम्राज्य स्थापित नहीं करना था। तो ये एक तरीके के आक्रमणकारी थे ये। तो सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह का आक्रमण होता है किसके समय, मोहम्मद शाह में। फिर से याद कर लेते हैं इनका क्रम, पहला कौन होगा, औरंगजेब का पुत्र कौन होता है, बहादुर शाह प्रथम, फिर जहांदार शाह, जहांदार शाह के बाद farrukhsiyar, farrukhsiyar के बाद रफ़ीउद्दरजात, रफ़ीउद्दरजात के बाद रफ़ीउद्दौला और रफ़ीउद्दौला के बाद मोहम्मद शाह। याद हो गया। आइए आगे चलते हैं। अब आप देखेंगे मोहम्मद शाह के बाद ही आएंगे अहमद शाह। अहमद शाह का सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, अहमद शाह जो नाम है, अहमद शाह के समय अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण हुआ। तो ये बिल्कुल आपके नाम से ही मैच करेगा कि अहमद शाह के समय अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण, और कब हुआ, 1748 में। तो 1748 में हुआ, तो इनका अंतिम वर्ष याद कर लीजिए, इनका प्राथमिक वर्ष याद कर लीजिए, याद हो जाएगा। तो 1748 से 1754 तक, ये डेट याद क्यों करवा रहा, डेट इसलिए याद करवा रहा है कि इनके बीच में जो जो घटनाएं हैं अगर उनका डेट आपको याद होगा तो आप मैच कर लेंगे। तो 1748 से 1754 तक, तो लगभग ये छः वर्षों तक ये शासन करते हैं। इनके काल में होती है कि मुगल अर्थव्यवस्था बिल्कुल छिन्न भिन्न हो जाती है, यहाँ तक कि जो घर के जो सामान है महलों के वो तक धीरे धीरे बिकने लगते हैं, ये स्थिति आ जाती है। तो मुगल अर्थव्यवस्था बिल्कुल छिन्न भिन्न हो जाती है। उसकी वजह थी इतनी जागीरें दे दी गई थी लोगों को संतुष्ट करने के लिए, जो उनके सामंत थे, जो प्रांतीय साम्राज्य थे, लेकिन फिर भी मुगल साम्राज्य को संभालने, इन्होंने संभालने की कोशिश बहुत की अहमद शाह ने, लेकिन वो सफल नहीं हुए। और इसी दौर में जब नादिर शाह लूट कर चला गया हो तो मुगल साम्राज्य का क्या हाल हुआ होगा आप समझ सकते हैं। उसके बाद अहमद शाह का जब आक्रमण होता है तो दिल्ली की क्या हालत होगी ये भी किसी से छिपी नहीं। तो आप देखें दो आक्रमण हुए कब, सत्रह सौ उनतालीस में।
किसका? नादिर शाह का। 1748 में अहमद शाह अब्दाली का। याद रहेगा किसके कार्यकाल में? तो नादिर शाह है मोहम्मद शाह के काल में। अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण पहला आक्रमण, अब इनके कई आक्रमण होते हैं भारत में, तो पहला आक्रमण कब हुआ? 1748 में। किसके शासनकाल में? अहमद शाह के। ठीक है, अहमद शाह के बाद देखिए जो आएंगे वो लगभग उनमें सब द्वितीय द्वितीय लिख के आएंगे। ठीक है, तो आपको सब में द्वितीय लगाना है, तो ये याद रहेगा। कौन कौन है? तो मेनली इसमें आपको याद करना है आलमगीर द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय। तो इनका आप स्टार्टिंग का ही लेटर अगर ले लें आप इस तरीके से तो भी आप इनका क्रम याद कर सकते हैं, लेकिन आपको सीधे सीधे एक क्रम याद होगा कि इनमें सब में बाद में द्वितीय ही आते हैं। तो आइए देखते हैं क्या है इनकी प्रमुख बातें। तो जो प्रमुख आते हैं इनके देखिए कुछ खास बातें तो नहीं है, लेकिन इनके समय जो कार्यकाल हुए हैं जिसमें इनका कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये पूछा जाता है जैसे प्लासी के युद्ध के समय मुगल शासक कौन था, तो प्लासी का युद्ध से उनका कोई लेना देना नहीं था, लेकिन प्लासी के युद्ध जो कि सिराजुद्दौला नवाब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध हुआ था, तो उसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जीती है, उसमें मुगल शासक कौन था? तो आलमगीर द्वितीय। अगला क्वेश्चन क्या बनता है, किस शासक के बाद जो मुगल वंश था उसमें एक साथ दो सत्ता विराजमान हो जाती है, यानी कि एक साथ दो शासक होते हैं। तो आलमगीर द्वितीय के बाद दो शासक विराजमान होते हैं। आलमगीर की मृत्यु के बाद उनका पुत्र बिहार में रहता है जिसका नाम अली गौहर होता है, तो वो बिहार में रहता है, वहां पर अपने आप को शासक घोषित करता है शाह आलम द्वितीय के नाम से। और जो दिल्ली में रहता है वहां पर, तो वो शाहजहां तृतीय के नाम से वो वहां पर शासक बनता है। तो होता क्या है, वो शाह आलम द्वितीय को काफ़ी दिनों तक दिल्ली में घुसने ही नहीं देता है। तो एक स्थिति ये भी आती है कि आलमगीर द्वितीय के बाद जो अगला शासक आता है वो दिल्ली पहुंचने नहीं पाता है और वो अपनी सत्ता यहाँ से चलाता है। तो आप देखेंगे कि जो सत्रह सौ सत्तावन, ये सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ अट्ठावन का दौर है, तो अट्ठावन उनसठ के टाइम में शाहजहां तृतीय ने इनको आने ही नहीं दिया, लेकिन सत्ता दोनों चलती रहती है। होता क्या है, जब ये बिहार में होते हैं तो उसी समय होता है, यहाँ पर आप देखेंगे बक्सर का युद्ध। बक्सर के युद्ध में आप जानते हैं कि किस तरीके से जीतते हैं। उसके बाद इलाहाबाद की संधि होती है और इलाहाबाद की संधि में किस तरीके से जो बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी है वो क्लाइव को किसे देना पड़ता है, शाह आलम द्वितीय को। जब अभी भी इसको हम बंगाल विजय पढ़ेंगे तो इसमें बहुत डिटेल से पढ़ेंगे, आप वहाँ से इसको कनेक्ट करिएगा क्योंकि एक बहुत प्यारी सी कहानी है, इसको हम लोग बहुत अच्छे से क्लियर कर लेंगे। प्यारी तो नहीं कहेंगे लेकिन हाँ बहुत इंटरेस्टिंग है। इनके टाइम में एक बात और आती है, पानीपत तृतीय का, जिसमें मराठों और अहमद शाह अब्दाली का जो है होता है, मराठों की पराजय होती है सत्रह सौ इकसठ किसके टाइम में होता है, तो शाह आलम द्वितीय। तो ये थोड़े से जीएस के पॉइंट हैं, जीके के पॉइंट हैं, आप इनको यहाँ से याद कर लें कि शाह आलम द्वितीय के काल में कौन-कौन से प्रमुख घटनाएं हैं। तो पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ, अब आपकी इनकी डेट सत्रह सौ चौवन से अट्ठावन, ये छः वर्ष, ये चार वर्ष।
तो शाह आलम द्वितीय के समय इनका नाम क्या था? अली गौहर। और ये दरअसल पानीपत का तृतीय युद्ध के समय भी ये थे, बक्सर के युद्ध के समय भी ये थे, और इन्हीं के जब वो शाह आलम द्वितीय से ही जब संधि हुई थी इलाहाबाद की संधि, तो क्लाइव को इन्होंने बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी प्रदान की थी, क्योंकि जब बक्सर का युद्ध हुआ था तो उसमें ये भी शामिल थे। आइए देखते हैं इनके बाद कौन होता है। तो मुगल सत्ता बिल्कुल कमज़ोर हो जाती है, सत्ता शासक बहुत परेशान होते हैं, अपनी अर्थव्यवस्था को लेकर के वो महारानी के पास एक संदेश भेजते हैं। अकबर द्वितीय जो होते हैं वो राजा राम मोहन राय को वो भेजते हैं ब्रिटेन की, जाइए आप हमारी समस्याओं का समाधान कुछ खोजिए। तो इसके लिए वो क्या करते हैं, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि देते हैं। तो राम मोहन राय जो है उसी दिन से वो राजा हो जाते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी, तो वो दी है अकबर द्वितीय ने, जिनका शासनकाल अठारह सौ छह से अठारह सौ सैंतीस। अब यहाँ पे आपको शासनकाल बहुत याद रखने की ज़रूरत नहीं है, जो मेनली थे वो यहाँ यहाँ थे क्योंकि आपको उनसे रिलेटेड याद करने हैं, तो फिर भी आपको एक क्रम याद करने के लिए ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं कि अकबर द्वितीय के बाद कौन आते हैं, बहादुर शाह द्वितीय, जिन्होंने जफर की उपाधि धारण की थी, यानी कि बहादुर शाह जफर। ये अंतिम मुगल शासक थे। अठारह सौ सत्तावन का जो स्वाधीनता संग्राम था उसके दौरान इन्होंने नेतृत्व किया था इसका। और होता क्या है, इसके बाद अंग्रेज इनको निर्वासित कर देते हैं रंगून में, वहीं पर इनकी मृत्यु हो जाती है। तो उसके बाद महारानी विक्टोरिया एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को एक अध्यादेश पारित करती हैं, जिसके तहत कानूनी रूप से मुगल साम्राज्य का समाप्ति हो जाती है। तो आप देखेंगे जिस साम्राज्य को बाबर ने स्थापित किया था पंद्रह सौ छब्बीस में, जिसने पूरे भारत पर अपना साम्राज्य स्थापित किया, वो उत्तर मुगल काल में किस प्रकार धीरे धीरे कम होता जाता है, कौन-कौन से शासक आते हैं, और उसके बाद फाइनली जो अठारह सौ सत्तावन के बाद है उस क्रांति के बाद इसका समापन हो जाता है। इसके बाद शुरू होती है ब्रिटिशर्स की सत्ता, जहां से हम लोग आगे आगे पढ़ेंगे कि बंगाल विजय कैसे हुई, कैसे मैसूर विजय हुई, कैसे वो और बाकी क्षेत्र में मराठों को पराजित करते हैं। तो देखिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं इसको, रिवीजन बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर नहीं याद हुआ तो भूल जाएंगे आप। क्रम पहला क्या होगा, चलिए देखते हैं। बहादुर शाह प्रथम, उसके बाद जहांदार शाह, फिर उसके बाद कौन आता है, farrukhsiyar, farrukhsiyar के बाद दो दर्जात दौला, फिर मोहम्मद शाह रंगीला, उसके बाद अहमद शाह, अहमद शाह के बाद अब आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको द्वितीय वाले सारे मिलेंगे। तो क्या क्या नाम होगा, आलमगीर शाह आलम, आलमगीर द्वितीय शाह आलम, आलमगीर शाह आलम द्वितीय द्वितीय, ठीक है। आगे चलते हैं, अकबर द्वितीय, अब बहादुर शाह पहले थे तो लास्ट वाले भी बहादुर ही होंगे, ठीक है। तो बहादुर शाह द्वितीय लास्ट वाले तो याद ही हो गए, इसके पहले राजा राम को उपाधि दी गई है तो अकबर द्वितीय ने दी थी, याद रहेगा। तो आप ऐसे इसको याद कर सकते हैं कि अहमद शाह, आलमगीर द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, अकबर द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय। तो ये रहा इनका क्रम, इनसे संबंधित रही प्रमुख बातें। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, इसको एक दो बार देखें, जरूर याद हो जाएगा।
डेट को लेके बहुत टेंशन ना लें कि हमें इसमें याद नहीं हो रहा है, हमें टाइम नहीं याद हो रहा है, कोई बात नहीं, एक दो बार देखेंगे आपके क्वेश्चंस नहीं गलत होंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक का बटन दबाएं, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आपके कमेंट और व्यूज़ आते हैं तो हमें बहुत अच्छे लगते हैं। हम आपके लिए अलग अलग वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। जो लोग नए हमारे चैनल पर उनको बता दें कि हमारे चैनल पर पॉलिटी की क्लासेस लगभग कंप्लीट हैं, आप उनको देख सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, एक बार आप प्लेलिस्ट की विजिट करें, आपको वहां पर पूरा मैटर मिलेगा। इसके साथ ही हमने टेस्ट सीरीज स्टार्ट करी है, तो आप उसके लिए टेलीग्राम लिंक जो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा उससे जुड़ें, इसका आप डेली टेस्ट भी देते रहें। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। पढ़ाई करते रहिए, स्वस्थ रहिए। Good bye.